आज जो हमारे पास लैपटॉप है ना, वो लाइटर देन लाइट लाइक हल्के से भी ज़्यादा हल्का है। ओनली 878 ग्राम्स का लैपटॉप हमारे पास। Fujitsu की तरफ़ से आया UH-X thin and light और लिटरली thin & light की डेफिनेशन होगा ये लैपटॉप। तो तुम में से जो भी एक thin & light और पावरफुल लैपटॉप ढूंढ रहे थे ना like Intel Evo certified i7 तो वो सारी चीज़ें पूरी कर देगा। तो देखते हैं आज की वीडियो में। डब्बे डुब्बे तो सब पहले हो जाते हैं। यहाँ जाता है हमारा लैपटॉप। भाई, यहाँ पे आप इसकी लुक देखो और इसका साइज़ देखो। मैं इसको उठा रहा हूँ ना, मेरे को ऐसा लग रहा है मैंने एक नोटबुक उठा रखी है लिटरली जो हमारी कागज़ वाली नोटबुक होती है ना। और जिनको Fujitsu के बारे में नहीं पता, उनको बता दो, ये एक जापानीज ब्रांड है, काफ़ी अच्छा खासा पॉपुलर ब्रांड है। एंड इनका हमने एक U H X two in one भी रिव्यू किया हुआ है, जो 997 ग्राम्स का था। ये 878 ग्राम्स है। और सच में कितना हल्का है, मैं सीरियसली एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, क्योंकि पहला ऐसा लैपटॉप है जो इतना हल्का है जो मैं टेस्ट कर रहा हूँ। और ये जो लैपटॉप हमारा वो टाकुमी क्राफ्टमैनशिप से बना है लाइक एक जापानीज टर्म दिए इन्होंने इसको, जो कि हल्का भी है और ऐसा नहीं है बेकार है मतलब स्टडी भी है। एंड इसके बाद हमारे को 65 वॉट का चार्जर मिलता है। और हमारा इंटेल 12 जेन बेस्ड है और intel evo platform पे लैपटॉप आता है। और इंटेल की 12 जनरेशन है तो हमारा हाइब्रिड Architecture आपको मिल जाएगा P cores E cores thread director आपको मिल जाता है लेटेस्ट DDR5 RAM आपको मिल जाएगी WiFi 6E का सपोर्ट मिल जाएगा। बहुत बार बोल चुका हूँ, सीधा लैपटॉप की बात कर लेते हैं। इस लैपटॉप के अंदर आपको i seven twelve fifty five U processor मिल जाएगा, जो हमारा टेन कोर्स ट्वेल्व थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है two P cores eight E cores Intel Iris Xe onboard graphics हमारे को मिल जाते हैं सिक्सटीन जीबी रैम मिल जाएगी L P D D R five four two six six mega clock speed वाली, और ये हमारी सुपर फास्ट रैम है इंटेल ट्वेल्व जेन के लिए। वन टीबी की जेन फोर एसएसडी आपको मिल जाती है, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड के स्कोर्स आपके सामने है। और वैसे तो उन्होंने जेन फोर एसएसडी मेंशन करी है बट पता नहीं स्पीड क्यों कम आ रही है। अब या तो एसएसडी जेन फोर नहीं है, या फिर हो सकता है मेरे यूनिट में कोई दिक्कत है। और intel evo intel evo की बातचीत हो रही है। intel evo है क्या? intel evo हमारा एक ठप्पा है जो हमारे लैपटॉप पे लगता है, सिर्फ़ तब जब लैपटॉप तुम्हारा कुछ कंडीशन से होकर गुजरता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि वन सेकंड वेक टाइम होना चाहिए लैपटॉप का, जैसे आप लैपटॉप की लिड ओपन करोगे स्क्रीन आपकी विद इन वन सेकंड ऑन हो जाएगी। और एआई बैकग्राउंड नॉइस सप्रेशन भी आपको मिलता है intel evo लैपटॉप्स में। लाइक अगर आप मीटिंग वगैरह ले रहे हो तो जो आपकी बैकग्राउंड नॉइज है तो वो एआई के थ्रू वो सप्रेस हो जाएगी, आपकी आवाज़ क्लियर हो जाएगी सामने वाले बंदे को। और ये लैपटॉप टाइप सी के साथ आते हैं फास्ट चार्ज सपोर्ट आपको मिलता है एंड नाइन प्लस आवर्स का बैटरी बैकअप होता है इन लैपटॉप्स में जो intel evo Certified होते हैं। विंडोज़ हेलो का सपोर्ट आपको मिलेगा फिंगरप्रिंट आपको इन लैपटॉप्स में मिलता है and lightning fast connectivity WiFi six E इसके अंदर होता है। तो जब ये सारी चीज़ होती है तब लैपटॉप बनता है intel evo Certified और इस सब के बावजूद thin & light laptop आपको मिलता है। और ना यार ये क्या है ये मतलब बार बार मैं इसको ऐसे उठा लेता हूँ और ऐसा लगता है कि ये लैपटॉप है। अब इस लैपटॉप के हाईलाइट की बात कर लेते हैं बिल्ड एंड डिज़ाइन। ये हमारा lightest laptop है लाइक वर्ल्ड में इस टाइम सबसे lightest laptop है, इससे हल्का कोई लैपटॉप नहीं है। 878 ग्राम्स इसका वेट है एंड एक्सट्रीमली लाइट वेट होने के बावजूद भी जो इसकी बिल्ड है वो काफ़ी बढ़िया है। मैग्नीशियम एलॉय बिल्ड से ये बना है, जो कि हमारा एयरक्राफ्ट वगैरह में यूज़ होता है, तो बिल्ड क्वालिटी भी सॉलिड है और लाइट वेट भी है। हवा में उड़ेगा ना ये। <laughs> और ये हमारा मिलिट्री स्टैंडर्ड Certified है। उसमें क्या होता है कि मैक्सिमम 200 केजी प्रेशर टेस्ट होता है इनके ऊपर 72 सेंटीमीटर ड्रॉप टेस्ट होता है, एक्सट्रीम टेम्परेचर टेस्ट भी होते हैं। उसके बाद कुछ ये सर्टिफिकेशन मिलते हैं लैपटॉप्स को। और ये हमारा कुछ ऐसा सिल्वर कलर थीम में आ जाएगा और मैट डिजाइन में यहाँ पे, और लुक बहुत बढ़िया है इसकी। और इस कलर को ब्रांड ने नाम दिया है Fujitsu सिल्वर व्हाइट। और यहाँ पे बात आती है कीबोर्ड की, तो यहाँ पे हमारे को 10 कीलेस कीबोर्ड मिल जाता है और सिंगल कलर बैकलिट कीबोर्ड है, तीन लेवल की ब्राइटनेस मिलती है, व्हाइट कलर की लाइट मिलती है इसके अंदर। और यहाँ पे एक चीज नोटिस कर रहा था, एरो कीज के साथ पेज अप पेज डाउन यहाँ पे मिल जाते हैं, तो ये कुछ थोड़ा डिफरेंट सा लगा मेरे को। और ऑन द गो यूज करने में काम भी बहुत आएंगे। और जो इसका पावर बटन है वो खुद में ही एक फिंगरप्रिंट रीडर है और फिंगरप्रिंट रीडर काफी फास्ट है इसका, इजीली हम इसको ओपन कर सकते हैं। और ये जो फिंगरप्रिंट रीडर है ये विंडोज हेलो का पार्ट है एंड विंडोज हेलो हमारा intel evo का पार्ट है। और यहाँ पे नीचे हमारे को ट्रैक पैड मिल जाता है और इसमें फुली क्लिकेबल वाला ट्रैक पैड नहीं है, नीचे आपको डेडिकेटेड क्लिक्स मिल जाएंगे। बट येस, ट्रैक पैड की फील बढ़िया और काफी छोटा सा लैपटॉप है तो छोटा सा ही ट्रैक पैड हमारे को यहाँ पे मिलता है। और बिल्ड एंड डिजाइन की बात चल रही है, ये हमारा सिर्फ और सिर्फ 13.5 इंचेस का लैपटॉप है और साइज का कितना प्यारा लग रहा है, सिंगल हैंड से उठाना हो, नॉर्मली कैरी करना हो, बैग वगैरह में डालना हो, ऐसे एकदम फुल एक हल्की नोटबुक वाली फील आती है। और सबसे best पार्ट, इतना पतला और इतना छोटा लैपटॉप होने के बावजूद भी पोर्ट्स की कमी नहीं है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में हमारे को हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा, USB 3.2 Gen 1 type A port मिल जाता है, फुल साइज HDMI slot मिल जाएगा, दो टाइप सी पोर्ट मिल जाते हैं, दोनों के दोनों थंडरबोल्ट 4 वाले हैं and they both supports power delivery and display port as well, like display output भी आप ले सकते हो। एंड लास्ट में हमारे को यहाँ पे केंसिंगटन लॉक मिल जाता है। और दूसरी तरफ हमारे को full size SD card slot मिलता है, एक और USB 3.2 Gen 1 type A port मिलता है एंड यहाँ पे हमारे को RJ45 LAN port भी मिल जाता है। पोर्ट्स के मामले में दिल जीत लिया इस लैपटॉप ने मेरा, मेरे को उम्मीद नहीं थी, मतलब इतने पोर्ट्स इतने से लैपटॉप में भी मतलब आ जाते हैं। फुल साइज एसडी कार्ड, दो दो टाइप ए, दो दो थंडरबोल्ट 4, कमाल है भाई साहब। और हाँ, छोटा लैपटॉप तो है बट डिस्प्ले बड़ी कमाल की है इसके अंदर। 13.3 इंचेस की फुल एचडी डिस्प्ले आपको इसके अंदर मिल जाएगी, जिसका 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 100% एसआरजीबी है, जो कि हमारी 72% एनटीएससी है। और इसके अंदर IGZO panel use किया हुआ है, जो कि काफी कम पावर कंज्यूम करता है। लाइक अगर आप बैटरी पे भी लैपटॉप यूज करते हो तो बैटरी बैकअप पे इतना इफेक्ट नहीं पड़ता अदर पैनल्स के कंपैरिजन में। एंड 400 निट्स की ब्राइटनेस है इसके अंदर। एंड यस, डिस्प्ले बढ़िया है, कलर्स बहुत बढ़िया दिखाई देते हैं, काफी वाइब्रेंट पंची है, ब्राइटनेस बढ़िया है। ओवरऑल पैनल मेरे को इसका पसंद आया, एंटी ग्लेयर पैनल है तो कोई रिफ्लेक्शन वगैरह का सीन नहीं है। एंड यहाँ पे हमारा जो लैपटॉप है 180 डिग्रीज तक भी हो जाता है पूरा, तो कुछ इस तरीके से आराम से कुछ कंटेंट वगैरह कंज्यूम करना हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे डिस्प्ले की बात चली थी तो डिस्प्ले ओवरऑल मतलब बढ़िया है। और बैटरी बैकअप तो बस वही बात है, intel evo वाला लैपटॉप है, 64 वाट आवर की बैटरी है, बट 60 वाट आवर मतलब ये मत सोचना कि हाँ बस कुछ नहीं देने की बैकअप, ये 9 प्लस आवर्स का बैकअप देती है। यूट्यूब प्लेबैक में लाइक 50% स्क्रीन ब्राइटनेस में 12 प्लस आवर्स का बैकअप ये निकाल के दे देता है। लाइक देख रहे हो किस तरीके से इन्होंने इसको बनाया होगा कि ऐसा बैटरी बैकअप निकाल के दे रहा है। एंड ऑब्वियसली भाई 9 प्लस आवर्स का बैटरी बैकअप चाहिए होता है intel evo platform आने के लिए, तो डेफिनेटली वो intel evo का ही पार्ट है। भाई जितना छोटा है लैपटॉप है ना, स्पीकर बहुत सही बज रहे हैं इसके। वॉटेज तो कोई मेंशन नहीं है, बट यस हाँ, स्पीकर की लाउडनेस अच्छी मिल जाएगी, क्लैरिटी भी अच्छी है एंड ओवरऑल जो इसका फॉर्म फैक्टर है उसमें मतलब बढ़िया आवाज देता है।
एंड ऐसा कुछ इसका वेबकैम टेस्ट है, ऐसी माइक की क्वालिटी और ऐसी वीडियो क्वालिटी आपको मिलेगी। बताना कैसे लगी कमेंट सेक्शन में, ठीक लग रही है, मतलब ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं है।
आपको कैसे लगी आप भी तो बताओगे, आपका ओपिनियन मैटर करता है, ठीक है।
एंड इसके अंदर हमारे को फिजिकल शटर बटन मिल जाता है ऊपर कैमरा के ऊपर, जो हम ऑन the go बंद कर सकते हैं फॉर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, मतलब कोई हैकिंग वैकिंग हो जाए तो आपका मतलब सब कुछ सेफ एंड साउंड रहे ना। एंड ये थी लैपटॉप की पूरी बातचीत। Talking about the benchmark, Cinebench R twenty three के स्कोर्स आपके सामने, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। एंड यहाँ पे हमारे कुछ ऐसे गीक बेंच 5 के स्कोर्स हैं जो हम i7 twelve generation से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो हमारा you series वाला प्रोसेसर है। एंड यहाँ पे पीसी मार्क 10 का स्कोर मिलेगा आपको 4163 के आसपास। एंड ये हमारा कुछ ऐसा क्रॉस मार्क का स्कोर यहाँ पे मिल जाएगा। तो जो मेरे चैनल से शुरू से जुड़े हुए हैं उनको स्कोर्स देख के समझ आ गया होगा, बट जिनको नहीं समझ में आया थोड़ा सा बता दूं रियल लाइफ सिनेरियो इस लैपटॉप का। ये लैपटॉप बेसिकली वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए है जिनको डे टू डे टास्क करने हैं, हल्का लैपटॉप चाहिए, वो बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं और एक अच्छा गुड लुकिंग लैपटॉप चाहिए। फॉर एग्जांपल मल्टीटास्किंग आपको करनी है, मल्टीटास्किंग के मामले में डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे हमने दुनिया भर के टैब खोल के देखे ब्राउजर में, अलग अलग एप्लीकेशन खोल दी हमने, एमएस ऑफिस वगैरह में, एक्सेल, पावर पॉइंट, then उसके बाद और अलग अलग एप्लीकेशन खोली, कहीं से कहीं तक लैग नहीं होता, just due to hybrid architecture जो हमारा पी कोर ई कोर वाला सीन है एंड जो हमारी D D R five RAM है, उसकी वजह से इस लैपटॉप की जो परफॉर्मेंस निकल के आती है वो मल्टीटास्किंग के मामले में बहुत बढ़िया है। यहाँ पे अगर आप हाई परफॉर्मेंस टास्क की उम्मीद करोगे तो वो इतने ज्यादा आप नहीं कर सकते। यस हाँ, इतना कह सकता हूँ डिस्प्ले अच्छा है तो फोटोशॉप वगैरह आप कर सकते हो, आपको टेन एटी बेसिक लेवल की वीडियो एडिटिंग करनी है आप वो कर सकते हो, बट फिर वही बात है आप ऐसा लैपटॉप नहीं लोगे अगर आपको हाई एंड टास्क करने होंगे। ये उन्हीं लोगों के लिए जो वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, ऑफिस जाते हैं या फिर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं जिनका इतना बजट है लैपटॉप लेने का, पतला लैपटॉप चाहिए, गुड लुकिंग, मस्त एकदम हल्का फुल्का, तो उस टाइप के लोगों के लिए ये लैपटॉप बने होते हैं। एंड वैसे भी ये वाला लैपटॉप डेफिनेटली कोई गेमर नहीं लेगा, बट स्टिल हमने इसके अंदर जी टी ए 5 और वैलोरेंट वगैरह ट्राई करके देखा। वैलोरेंट हमने यहाँ पे टेस्ट किया था भाई टेन एट्टी पी पे ऑब्वियसली, और लो सेटिंग्स पे टेस्ट किया था एंड लो सेटिंग्स पे अच्छे खासे एफपीएस निकाल के दे दिए इसने one eighty, one ninety plus. But यहाँ पे एक चीज कहूंगा, 60 हर्ट्ज वाला पैनल है, इसमें तो इतना मजा नहीं आया खेलने में। एक्सटर्नल मॉनिटर लगा के अगर कभी खेलने का मन बने, आप हो मतलब थोड़े बहुत शौकिया आदमी गेम घूम के, तो आप इससे मतलब थोड़ा बहुत एंजॉयमेंट ले सकते हो। एंड ऑब्वियसली पतला लैपटॉप है, चेसी काफी छोटी है, तो उस वजह से टेम्परेचर थोड़े से ज्यादा जाते हैं, तो उसको आप इग्नोर कर सकते हो। Then we tested G T A 5 on ten eighty P और settings very high, high, normal, medium सब कुछ रखा था हमने, और उसमें भी हमारे को अच्छे खासे एफपीएस मिले गए 40-50 के आसपास, मतलब प्लेबल थी गेम। और यहाँ पे ज्यादा एफपीएस आने का रीजन भी एक यही है कि इसके अंदर हमारे को सिक्सटीन जीबी रैम मिलता है ना, तो उसके हिसाब से जो गेम प्ले का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा कैजुअल gaming का, वो बढ़िया मिल जाएगा, मतलब हल्के फुल्के आप गेम खेल सकते हो। एंड यहाँ पे बात आती है कंक्लूजन की, तो इसका प्राइस मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता, बट हाँ टेंटेटिव प्राइसिंग इसकी 95,000 1 लाख के आसपास होगी। एंड intel evo लैपटॉप सब जितने भी देखोगे सब इसी प्राइस के आसपास आते हैं। एंड इस प्राइस के अंदर आपको intel evo तो डेफिनेटली मिल रहा है, जिसके अंदर better battery backup, WiFi 6E, D D R five RAM, hybrid architecture and सबसे बड़ी चीज जो ये लैपटॉप का वेट है 878 ग्राम्स, बल्कि उससे भी कम ही है। जब हमने प्रैक्टिकली इसको वेट किया तो यहाँ पे लाइट वेट लैपटॉप अगर आप ढूंढ रहे हो और इंटेल ट्वेल्थ जनरेशन के साथ आपको चाहिए, जिस टाइप के काम मैंने आपको बताया लाइक मीटिंग्स वगैरह, ऑफिस वगैरह के, तो उन लोगों के लिए डेफिनेटली एक बढ़िया चॉइस ये हो सकता है। And yes, after sale service को लेकर आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अगर हम परचेज भी कर लेते हैं तो इंडिया में क्या हाल चाल है आफ्टर सेल सर्विस का, तो यहाँ पे आपको पिकअप एंड ड्रॉप सर्विस मिलेगी ऑल ओवर इंडिया। आपके वहां पे सर्विस सेंटर है या नहीं है, जो भी है आप कॉल करो, जो भी दिक्कत आप अपनी बताओ, अगर दूर से सॉर्ट हो पाएगी तो करवा देंगे, कोई दिक्कत होगी तो आपका पिकअप भी होगा, ड्रॉप भी होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट।
विद इन वारंटी। बाकी मैं इसकी डिटेल्स वगैरह और इसका लिंक सब कुछ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से चेकआउट कर लेना। एंड बस आज की वीडियो के लिए इतने था। पसंद आई वीडियो तो लाइक मार दो और कैसा लगा लैपटॉप इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना मेरे को। मेरे को तो भाई ये जो लाइक मैं बार बार ऐसे मतलब वीडियो बनाते बनाते उठाया जा रहा हूँ, मुझे पता ही नहीं लग रहा है क्योंकि ऐसे है ही नहीं इसके अंदर वेट। तो बताना लैपटॉप के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट सेक्शन में। एंड पहली बार आया तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।